पंजाब congress के कद्दावर नेता CharanjitSinghChanni अब पंजाब की गद्दी पर आसीन हो चुके हैं। उन्होंने राजभवन में आयोजित किए गए समारोह के बीच मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इसके साथ ही सबसे कम उम्र में पंजाब के मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड भी चन्नी के नाम दर्ज हो गया है।
आई मैं मैं CharanjitSinghChanni.
ਈਸ਼ਵਰ ਦੀ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕਦਾ ਹਾਂ।
नहीं नहीं नहीं।
ਮੈਂ CharanjitSinghChanni ਈਸ਼ਵਰ ਦੀ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦੁਆਰਾ ਸਥਾਪਿਤ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਨਿਸ਼ਠਾ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਕਿ ਮੈਂ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪ੍ਰਭੂਤਾ ਅਤੇ ਅਖੰਡਤਾ ਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਰਾਜ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵਜੋਂ ਆਪਣੇ ਕਰਤੱਵਾਂ ਨੂੰ ਵਫਾਦਾਰੀ ਅਤੇ ਸ਼ੁੱਧ ਅੰਤঃਕਰਨ ਨਾਲ ਨਿਭਾਵਾਂਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਭੈ ਜਾਂ ਪੱਖਪਾਤ, ਸਨੇਹ ਜਾਂ ਦੁਰਭਾਵਨਾ ਬਿਨਾਂ ਸਭ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਅਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਅਨੁਸਾਰਤਾ ਵਿੱਚ ਨਿਆਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਧੰਨਵਾਦ।
CharanjitSinghChanni वो कांग्रेसी नेता हैं जो रामदसिया सिख समुदाय से हैं, यानी दलित समुदाय से, और दलितों की गिनती पंजाब में 32% है, यानी सबसे अधिक दलित सिख पंजाब में ही हैं। 2 अप्रैल 1972 को चन्नी का जन्म चमकौर साहब के तहत पड़ते गांव मकरौना कला में हुआ, लेकिन कुछ समय बाद CharanjitChanni का परिवार खरड़ में आकर बस गया और खरड़ नगर परिषद से ही चन्नी ने पार्षद के लिए अपना पहला चुनाव लड़ अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी और इसके साथ ही उन्होंने भारी वोटों से उस समय जीत दर्ज की थी। दो बार चन्नी नगर परिषद खरड़ के प्रधान रहे। इसके बाद चन्नी ने चमकौर साहब सीट से 2012 में चुनाव लड़ा और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार को 12,000 वोटों के अंतर से हरा दिया और फिर 2017 में उन्होंने जीत दर्ज की। कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफे के बाद congress पार्टी मुख्यमंत्री के लिए माथापच्ची करने में जुटी थी और पार्टी के ऑब्जर्वर भी लगातार राहुल गांधी को रिपोर्ट दे रहे थे। चन्नी को गांधी परिवार के बेहद करीबी माना जाता है, लेकिन चन्नी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए यह वजह काफी नहीं थी। चन्नी पंजाब में दलित समुदाय का चेहरा है और उन्हें मुख्यमंत्री बना congress ने 2022 में होने वाले विधानसभा चुनावों में जीत दर्ज करने और दलित समुदाय, जिसकी आबादी पंजाब में सबसे ज्यादा है, उसे अपने पक्ष में करने के लिए ऐसा किया है। इससे पहले चन्नी कैप्टन सरकार में तकनीकी शिक्षा मंत्री के तौर पर कैबिनेट का हिस्सा थे, लेकिन अब वे मुख्यमंत्री के तौर पर पंजाब की कमान संभाल चुके हैं। क्या चन्नी 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में दलित समुदाय का साथ पा फिर congress को सत्ता में ला पाएंगे या नहीं, ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Arth Parkash.
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।